Hello everyone, Indian aroma kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज हमारा छठा नवरात्र है। छठे नवरात्रे को हम माँ कात्यायनी के रूप में को अर्पित करते हैं। और माता कात्यायनी का जो स्वरूप है उसको मैं हम लोग महिषासुर मर्दिनी के नाम से भी जानते हैं। इसके पीछे कथा है जो मैं थोड़ी सी आपको ब्रीफ करती हूँ। हुआ ये था कि महिषासुर ने बहुत ज़्यादा परेशान करना शुरू किया कर दिया था देवताओं को, और देवताओं के अंदर इतना आतंक फैल गया था कि उनको बहुत ही ये लगने लगा कि किसी तरीके से हमारे को इससे छुटकारा मिलना चाहिए। और तब वो जो है सारे देवता मिलके ब्रह्मा, विष्णु और महेश के पास गए और उन लोगों ने मिलकर जब देवताओं की बातें सुनी तो उनको इतना क्रोध आया कि उन सबके तेज से एक बहुत बड़ा, बहुत बहुत बड़ा प्रकाश निकला। सारे देवताओं के जो, चाहे वो ब्रह्मा जी थे, चाहे विष्णु जी थे, चाहे शिव जी थे, सबके शरीरों में से बहुत बड़ा तेज का गोला निकला और जिसने एक शक्ति का रूप जो है वो लिया और वो माँ कात्यायनी थी। और माँ कात्यायनी का कहते हैं कि कात्यायन ऋषि के घर में जन्म हुआ था और उनका जन्म ही इसलिए हुआ था कि वो महिषासुर का वध कर सकें। और तब विंध्याचल पर्वत पे जाकर वो महिषासुर से बहुत लड़ी, बहुत उन्होंने उसको ललकारा और उसको मार गिराया। तो बस, तो ये कथा इतनी ही थी आज की। तो चलिए आज का ज्ञान मेरे किचन में चलते हैं और झटपट एक बढ़िया सी रेसिपी बना लेते हैं। आइए मेरे साथ।
चलिए तो फिर झटपट बना लेते हैं व्रत की एक और नई सी रेसिपी, और बहुत इजी और झटपट बनने वाली है ये। तो चलिए बना लेते हैं। Ingredients ये आप देख ही रहे हैं सारे। यहाँ मैंने kuttu ka atta ले लिया था 1 cup. आप सिंगाड़े के आटे के साथ भी इसको बना सकते हैं। और ये मैं चीले बना रही हूँ और इसमें मैंने डाल दिए हैं 4 से 5 हरी मिर्चें काट के, और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर अदरक डाल दिया है। अदरक भी मैंने चॉप करके बारीक बारीक इसके अंदर काट दिया था। और अब मैं इसके अंदर डालने जा रही हूँ काली मिर्ची का पाउडर। आप चाहें तो डालें, नहीं तो कोई बात नहीं, वैसे डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और थोड़ा सा डाल दीजिए अपने Sendha namak अपने टेस्ट के हिसाब से। और अब मैं इसके अंदर डालने जा रही हूँ थोड़ा सा धनिया। तो ये मेरे पास धनिया आ गया है। और अब मैं डाल दूँगी थोड़ा सा इसके अंदर ज़ीरा। तो आधा चम्मच के करीब आप ज़ीरा इसके अंदर डाल दीजिए। और अब हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालेंगे और पानी डालकर इसको मिक्स करेंगे। तो मैंने 1 कप kuttu ka atta लिया था और मेरे को अबाउट एक से डेढ़ कप, डेढ़ कप के करीब मैंने जो है इसके अंदर पानी डाला है। ये डिपेंड करता है कि आपका आटा कितना पानी एब्जॉर्ब करेगा, आप उसी हिसाब से पानी डालिएगा। इसकी बिल्कुल चीले वाली जो होते हैं ना, पकौड़े जैसे होते हैं, उस टाइप की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी, मेरे पास डेढ़ आल-, आलू था जो मैंने इसके अंदर ग्रेट करके डाला है, बॉयल्ड आलू था। आप चाहें तो बारीक बारीक करके भी उसको काट सकते हैं और डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा लगता है। आप चाहें तो थोड़ा सा इसके अंदर मूंगफली भी डाल सकते हैं, बट मैंने मूंगफली इसलिए नहीं डाली हूँ क्योंकि इसका मैं आगे भी यूज़ करने वाली हूँ। तो आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं। और अब हम डाल, डाल देंगे इसके अंदर थोड़ा सा नींबू का रस। तो ये आ गया मेरा नींबू का रस इसके अंदर। हम इसको डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। और दही इसके अंदर डालना ज़रूरी है, तो 2 चम्मच से दो दो से तीन चम्मच आप इसके अंदर दही भी डाल सकते हैं और वो डाल दीजिए और अब इसको आप मिलाकर देख लीजिए। देखिए अभी भी मुझको थोड़ी सी कंसिस्टेंसी इसकी जो है वो हार्ड लग रही है तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। तो जैसे मैंने कहा कि एक से डेढ़ कप मेरा पानी इसमें लग गया था तो वो देखिए मैंने इसके अंदर थोड़ा सा और डाल दिया है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कैसी है। बिल्कुल ऐसा होना चाहिए आपका कि आप जब उसको तवे के ऊपर डालें तो वो फैल जाए इस तरीके से। और यहाँ मैंने एक नॉन स्टिक पैन ले लिया है, उसको थोड़ा सा मैं सीयर कर रही हूँ। मैंने थोड़ा सा ऑयल इसके अंदर डाला जैसे आप डोसे के लिए करते हैं। और उसके बाद बस मैं इसको पोंछ दूँगी कपड़े से और फिर इसके ऊपर मैं जितना मुझे बड़ा अपना cheela बनाना है उतना मैं इसके ऊपर बैटर डाल दूँगी और इसको फैला दूँगी। और बस इसको अब छोड़ देंगे, थोड़ा सा इसको होने देंगे, नीचे से सिकने देंगे जब ये फैल जाएगा पूरी तरीके से, क्योंकि आलू है इसके अंदर तो थोड़ा सा उसको क्रिस्पी होना ही है नीचे जाकर। तो जब वो क्रिस्पी हो जाएगा तो मैंने थोड़ा सा इसके अंदर साइडों से ऑयल डाला, बहुत थोड़ा सा देखिए ऑयल डाला है और इसको हल्के हल्के मैं इसको हटाने की कोशिश कर रही हूँ। दो से तीन मिनट के अंदर ये नीचे से अच्छा सा क्रिस्प हो जाएगा और आप इजीली इसको निकाल सकते हैं। बिल्कुल जैसे हम डोसा बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसको कीजिए और बहुत कम तेल में और बहुत ही बढ़िया और healthy आपका बन के तैयार हो जाता है। सबसे बड़ी बात होती है कि इसके अंदर कोई ग्लूटन नहीं है, तो अगर ग्लूटन फ्री आप कोई डाइट अपनी फॉलो कर रहे हैं तो इसके अंदर भी आप इसको खा सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया मेरा ये क्रंची और क्रिस्पी बन के तैयार हो गया है। और बस इसको उतार के हम एक प्लेट पे रख लेंगे और ऐसे करके सारे चीले हम बना लेंगे। एक दूसरा भी आपको बनाकर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए ये भी मैं बना रही हूँ इसको और बहुत इजीली आप इसको बनाकर रख सकते हैं। और इसको हम जब इसको सर्व करेंगे तो हम इसको आलू की सब्ज़ी के साथ या इसको किसी रायते के साथ या कोई भी नवरात्रि का आपका कोई सैलेड आपको बनाना हो तो उसके साथ आप सर्व कर सकते हैं। बहुत बढ़िया बनते हैं ये। आप चाहें तो इसको बनाकर भी रख सकते हैं, चाहे तो जब सब लोग खाएँ तब भी आप बना सकते हैं, पर इसमें थोड़ा सा फिर टाइम लग जाता है। और इधर मैं बनाने जा रही हूँ kheere ka raita. kheere ka raita बना रही हूँ थोड़े अपने स्पेशल अंदाज़ में। तो मैंने इसके अंदर डेढ़ कप दही ले लिया था और उसके अंदर मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया, Sendha namak, थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा डाल दिया है, हरा धनिया डाल दिया है और इसको एक बार हम मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो अब हम इसके अंदर डालेंगे, ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स करके अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर खीरा। खीरे को मैंने बिल्कुल उसका पानी नहीं निचोड़ा है क्योंकि मैंने आपने देखा होगा दही में बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। तो बस ये डिपेंड करता है आपको, अगर गाढ़ा चाहिए तो आप पानी मत डालिए और अगर नॉर्मल चाहिए तो आप पानी डाल सकते हैं। और यहाँ इसके अंदर जाएगी अभी मैंने आपको दिखाया मूँगफली और इस टाइम मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी चीनी। चीनी ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल दें, पर मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैंने इसके अंदर थोड़ा सी चीनी भी डाल दी है, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। और अब ये जो मूंगफली मैंने आपको दिखाई थी ना, इसको बस मिक्सी में आपको पल्स कर लेना है। और ये मिक्स जो मूंगफली थी ये मेरा थ्री फोर्थ कप के करीब थी। मेरे को मूंगफली बहुत अच्छी लगती है तो इसलिए मैंने थोड़ी ज़्यादा डाली और वैसे भी व्रत में ये थोड़ा सा filling हो जाता है तो आप इजीली इसको खा सकते हैं। और देखिए कितना।